नमस्कार दोस्तों, भारत इतनी महंगी कीमत यानी कि 59,000 करोड़ रुपए में 36 राफेल खरीदता है ताकि Pakistan और चाइना के फाइटर जेट्स के ऊपर दबदबा बनाया जा सके। लेकिन क्या Pakistan और चाइना दोनों को ही राफेल की सारी खासियतों व इसकी कमजोरियों का पता लग चुका है? क्या अब महंगे राफेल से हमें कोई फायदा नहीं होगा? आइए पूरी डिटेल्स जानते हैं इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। राफेल एक ऐसा फाइटर जेट है जो अपनी खूबियों के कारण सबसे बेहतरीन फाइटर जेट्स में गिना जाता है। जब से भारत ने राफेल खरीदा था तभी से Pakistan व चाइना में इसको लेकर खलबली मची हुई थी, लेकिन इन देशों ने एक ऐसी चाल चली कि भारत देखता रह गया। टर्की, कतर, अजरबैजान और Pakistan ने मिलकर एक एयर एक्सरसाइज रखी। एनाटोलियन ईगल 2021 के नाम से यह एयर एक्सरसाइज तुर्की में रखी गई। इस एयर एक्सरसाइज में तुर्की की तरफ से एफ सिक्सटीन ने भाग लिया तो अजरबैजान की तरफ से मिग 29 आए। Pakistan के पास भी एफ सिक्सटीन हैं, लेकिन ये पुराने हो चले हैं और इन्हें जल्दी ही रिटायर करना पड़ेगा। Pakistan को भविष्य में जे एफ सेवनटीन के अलग-अलग वेरिएंट से ही काम चलाना पड़ेगा, इसलिए Pakistan की तरफ से जे एफ सेवनटीन ने इस एयर एक्सरसाइज में भाग लिया। कतर देश के पास फ्रांस से लिए गए राफेल मौजूद हैं, तो उन्होंने राफेल ही टर्की में भेजे। इस एयर एक्सरसाइज से सबसे ज्यादा फायदा मिला Pakistan को, टर्की को और चाइना को, और सबसे ज्यादा नुकसान हुआ भारत और फ्रांस को। इसकी डिटेल्स जानते हैं। टर्की का अपने पड़ोसी ग्रीस के साथ काफी समय से झगड़ा चल रहा है और दोनों में अक्सर लड़ाई के हालात बने रहते हैं। ग्रीस के पास टर्की के एफ सिक्सटीन का सामना करने के लिए मिराज 2000 फाइटर जेट्स हैं जो काफी पुराने हो गए हैं, इसलिए ग्रीस फ्रांस से राफेल खरीद रहा है ताकि टर्की को दबा सके। यानी टर्की भी राफेल को अच्छी तरह से जांच परख लेना चाहता था ताकि ग्रीस को हावी ना होने दे। इस एयर एक्सरसाइज से टर्की ने राफेल को टक्कर देने के लिए जरूरी ट्रिक्स को जरूर सीखा होगा। बात Pakistan की करें तो उन्हें क्या फायदा हुआ? भारत के पास एयर सुपीरियरिटी रोल के लिए राफेल और मिग 29 फाइटर जेट्स हैं। इन दोनों की ही वास्तविक टेक्निकल डिटेल्स, सेंसर्स की रेंज, रडार की ट्रैकिंग रेंज, मिसाइल्स की रेंज, काउंटर मेजर्स की जानकारी, जैमिंग में इस्तेमाल होने वाली टेक्निक आदि डिटेल्स Pakistan के हाथ लग चुकी है। इन सभी देशों के साथ चीन की अच्छी बनती है और Pakistan तो चाइना का खास मित्र देश है जिसे चाइना ने लोन्स के माध्यम से पूरी तरह से दबाया हुआ है। तो जाहिर सी बात है कि चाइनीज टेक्निकल टीम भी इस एयर एक्सरसाइज के दौरान टर्की में चोरी छुपे जरूर गई होगी।
रही सही कसर या कहें कि बाकी डिटेल्स चाइनीज एक्सपर्ट्स आसानी से पाकिस्तानी पायलट्स व टेक्नीशियंस की टीम से हासिल कर लेंगे। अब बात करते हैं नुकसान किसे हुआ। भारत ने 59,000 करोड़ में इतने महंगे और एडवांस्ड राफेल खरीदे थे, जिनकी पूरी डिटेल्स, स्ट्रेंथ और वीकनेस सभी कुछ फ्री में Pakistan व चाइना को हासिल हो गई है। यानी भारत को अब राफेल के रूप में जो एक सरप्राइज एलिमेंट मिला हुआ था वो अब गायब हो चुका है। फ्रांस की बात करें तो उनके सबसे खास फाइटर जेट की कुछ डिटेल्स जरूर चाइना तक पहुंच चुकी है और हम सबको पता है कि चाइनीज इंजीनियर्स इन टेक्नोलॉजीज को कॉपी करने में, रिवर्स इंजीनियरिंग करने में एक्सपर्ट हो चुके हैं। यानी आगे चलकर राफेल की डिमांड कम होती जाएगी क्योंकि यही टेक्नोलॉजीज सस्ते में चाइना अपने फाइटर जेट्स में उपलब्ध करवा देगा। दोस्तों, आप टेक्निकल टर्म्स में जानते हैं कि Pakistan व टर्की राफेल के बारे में क्या-क्या जानना चाहते थे और क्यों भारत को ज्यादा नुकसान नहीं हुआ है। सबसे पहला है इसका स्पेक्ट्रा काउंटर मेजर सिस्टम। राफेल में एक बेहद खास और कॉम्प्रिहेंसिव सेल्फ प्रोटेक्शन सिस्टम लगा हुआ है जो इसे इंफ्रारेड, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और लेजर खतरों से बचाता है। इस सिस्टम में रडार वार्निंग, लेजर वार्निंग और मिसाइल अप्रोचिंग से संबंधित वार्निंग के रिसीवर्स हैं जो हर तरह के खतरों को काफी दूर से पहचान लेते हैं और फिर कई एडवांस टेक्नोलॉजीज के इंटीग्रेशन से दुश्मन की तरफ से आती हुई मिसाइल्स को जैम कर देते हैं या उन्हें मिसगाइड कर देते हैं। इससे लड़ाई के मैदान में राफेल को बहुत खास प्रोटेक्शन मिल जाती है और इसी कारण राफेल दुश्मन के इलाकों से सही सलामत बचकर निकल आता है। Pakistan और चीन खास तौर पर इसी स्पेक्ट्रा सिस्टम का तोड़ निकालने में लगे हुए हैं, लेकिन मात्र कुछ देर साथ उड़ान भरने से या राफेल में बैठने से इस स्पेक्ट्रा सिस्टम का तोड़ नहीं निकाला जा सकता है। दूसरी बड़ी जानकारी जो Pakistan व चाइना को चाहिए थी वो है इसमें लगी हुई मिसाइल्स। इसमें डक्टेड थ्रोटेबल रैमजेट इंजन वाली 200 किलोमीटर रेंज की मीटियोर लगी हुई है। 350 किलोमीटर तक ग्राउंड टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करने लायक स्कैल्प मिसाइल है। समुद्र में चल रहे नेवल जहाज को टारगेट करने लायक एक्सोसेट मिसाइल, न्यूक्लियर अटैक करने वाली ASMP A missile व दुश्मन के खास एसेट्स व रनवे को डिस्ट्रॉय करने वाली हैमर मिसाइल भी राफेल में लगी हुई है। इन्हीं की पूरी डिटेल्स Pakistan व चाइना को चाहिए थी, लेकिन बस कमी यह रह गई कि फ्रेंडली एयर एक्सरसाइज में फाइटर जेट्स इन मिसाइल्स को लेकर नहीं उड़ते हैं। इस तरह की एक्सरसाइज में कंप्यूटर सिमुलेटेड तरीके से बिना वास्तविक मिसाइल्स को लॉन्च करते हुए सिर्फ प्रैक्टिस ही की जाती है। तीसरे पैरामीटर की बात करें तो राफेल के रडार की रेंज को Pakistan व चाइना चेक करना चाहते थे। इसमें लगा Aesa radar 250 किलोमीटर से ज्यादा की ट्रैकिंग रेंज रखता है और इसे जैम कर पाना भी बेहद मुश्किल है। साथ ही राफेल में 100 किलोमीटर तक की रेंज वाला advanced infrared search and track system लगा है जो स्टेल्थी फाइटर जेट्स को भी ट्रैक करके हीट सीकिंग मिसाइल्स के माध्यम से उन्हें डिस्ट्रॉय करने में कारगर है। अगर Pakistan और चाइना को ये डिटेल्स मिल भी जाएं तो भी फर्क नहीं पड़ेगा। Pakistan को पता रहेगा कि उनका Jf-17 तो सिर्फ 120 किलोमीटर तक ही ट्रैक कर पाएगा और उसमें लगी Chinese air to air BVR missiles मात्र 80 किलोमीटर तक ही जा सकेंगी, जबकि Rafale Jf-17 को 200 किलोमीटर दूर से ही ट्रैक करके इसे 150 किलोमीटर से भी ज्यादा दूरी से ही मीटियोर बीवीआर मिसाइल से अपना निशाना बना सकता है। चाइना को भी पता रहेगा कि उनके J-20 को भी Rafale आसानी से ट्रैक कर लेगा। एक और पैरामीटर जिसके बारे में Pakistan ने जरूर जाना होगा वो है इसकी सुपर मैन्यूवरेबिलिटी और ज्यादा पेलोड ले जाने की काबिलियत। जहां Jf-17 जैसे फाइटर जेट्स मात्र 8G तक के मैन्यूवर्स कर सकते हैं, तो Rafale इमरजेंसी में 11G तक के मैन्यूवर्स करके बच निकलता है। यानी नजदीक की लड़ाई जिसे डॉग फाइट भी कहते हैं, इसमें भी Rafale को Jf-17 नहीं हरा सकता है। Rafale में कनार्ड विंग्स भी लगे हैं जो कम स्पीड पर इसे अच्छी लिफ्ट प्रदान करते हैं और इससे Rafale high angle of attack भी हासिल कर लेता है। Rafale मीडियम वेट का फाइटर जेट है, फिर भी हैवी वेट फाइटर जेट्स की तरह 9500 किलोग्राम की मिसाइल्स को ले जा सकता है। इसकी रेंज भी 3700 किलोमीटर तक है, जो Jf-17 से कहीं ज्यादा है। यानी कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि जितना ज्यादा Pakistan ने Rafale को जाना होगा, उतना ही ज्यादा उन्हें Jf-17 को लेकर चिंता या टेंशन हुई होगी। उन्हें अच्छी तरह से एक मर्सिडीज कार और एक सस्ती सुजुकी कार के बीच का अंतर पता लग गया होगा। ऐसे में जितना ज्यादा Rafale को Pakistan जानेगा, उतना ही उनका भरोसा उनके अपने Jf-17 के ऊपर से टूटता जाएगा। यानी एक तरह से बिना लड़ाई लड़े ही Pakistan का मनोबल टूट जाएगा। यह सब भारत के लिए काफी अच्छा रहेगा। जिस तरह से कुश्ती या रेसलिंग में एक बेहद ताकतवर पहलवान के बारे में जितनी भी जानकारियां जुटा ली जाएं, उस पहलवान को एक कमजोर आदमी नहीं हरा सकता है। वही हालत Jf-17 की Rafale के सामने होने वाली है। इसी कारण इंडियन एयरफोर्स को टर्की में हो रही इस एयर एक्सरसाइज को लेकर कोई टेंशन नहीं हो रही है। Pakistan को भी Jf-17 की सच्चाई पता है, इसलिए Rafale को टक्कर देने के लिए Pakistan अब Russia से मिग 35 या चाइना से J-10C फाइटर जेट खरीदना चाहता है। दोस्तों, आपकी राय में Jf-17 का ब्लॉक 3 वेरिएंट, जिसमें वही रशियन इंजन लगा है और चाइनीज Aesa radar लगाया जा रहा है, क्या यह Rafale को टक्कर दे पाएगा या नहीं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।